Hello and welcome you all to my YouTube channel. Channel को Subscribe करें और Subscribe बटन के सामने जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आप कोई भी अपडेट्स ना मिस करें। आज के इस वीडियो में हम अमेरिकन ऑथर Nathaniel Hawthorne की एक एसे Sir Isaac Newton पर कुछ multiple choice questions देखेंगे। आइजैक न्यूटन का नाम नहीं सुना हो शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति हो सकता है। तो दुनिया में जहां कहीं बच्चे पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, तो उनको न्यूटन के लॉज, न्यूटन ने जो भी डिस्कवरीज, इन्वेंशंस किए हैं उसके बारे में पढ़ना ही होता है, चाहे वो फिजिक्स हो चाहे वो मैथमेटिक्स हो। तो ये साइंस की ब्रांचेस न्यूटन के बिना अधूरी है, न्यूटन की पढ़ाई के बिना अधूरी है। तो इस एसे में Nathaniel Hawthorne बिल्कुल न्यूटन के इसी योगदान को हमारे सामने रखते हैं। और न्यूटन एक जब बच्चा होते हैं, यानी कि वो चाइल्ड होते हैं, तब उनका दिमाग कैसा था, तब वे क्या करते थे, कौन-कौन सी ऐसी चीजें बनाते थे जो कि बहुत ही अद्भुत होती थी, तो उसके बारे में एसे के फर्स्ट पार्ट में Nathaniel Hawthorne बात करते हैं। वो कहते हैं कि उनके पास अक्सर बहुत सारी ऐसी चीजें हुआ करती थी जिसका प्रयोग करते करके वो दूसरी चीजें बनाते थे। उनके पास बहुत सारी ऐसे औजार होते थे जो वो उन्होंने खुद ही बनाए थे, उसका उपयोग करके वो बहुत ही अद्भुत ऐसी चीजें बनाते थे। उनके मित्र, उनके रिश्तेदार, उनके जो पड़ोसी थे, उनको भी ऐसा लगता था जब वो बच्चा थे तब उनको ऐसा लगता था कि शायद बड़े होकर ये कारपेंटर बनेंगे या फिर आर्किटेक्ट बनेंगे। वो उनकी ग्रैंडमदर के साथ रहते थे। ग्रैंडमदर कभी उनकी तारीफ करते थकती नहीं थी। वो अक्सर कहती कि न्यूटन आगे जाकर बहुत ही अच्छा आ, बनेगा, बहुत ही बड़ा आदमी बनेगा। उनकी ग्रैंडमदर को ऐसा लगता था। तो इस एसे में, एसे के दूसरे भाग में न्यूटन ने जो भी डिस्कवरीज की है, तो जो भी ये नेचर ऑफ the universe हमें समझने में उनके लॉज से, उनके डिस्कवरीज से हमें मदद मिली है, उसके बारे में वो हमें बताते हैं कि बिल्कुल उनको एक शौक था, तारों को रात में देर तक वो देखते थे और उनको अनेक ऐसे प्रश्न उनके मन में चलते थे कि ये सब कैसे गवर्न होता है, ये अर्थ और ये बाकी प्लैनेट्स और ये सन, तो क्या कनेक्शन है इन सब में। अक्सर उनके दिमाग में ये बातें चलती थी और उन्होंने बहुत रिसर्च करके और बहुत ही विचार करके ये सब प्रश्नों के बहुत सारे उत्तर उन्होंने खोज निकाले। न्यूटन ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने लाइट का नेचर कैसा होता है इसका शोध लगाया और भी बहुत सारे ऐसे उनके डिस्कवरीज हैं, तो इसी के बारे में इस एसे में Nathaniel Hawthorne बात करते। तो चलिए इस एसे को multiple choice questions के माध्यम से हम समझने की कोशिश करते हैं। The first question is, Nathaniel Hawthorne was a well-known dash novelist and short story writer. Options are British, Scottish, Irish, American. Nathaniel Hawthorne America से बिलोंग करते हैं, ऑप्शन डी।
Next question, the text Sir Isaac Newton was published in Hawthorne's dash. Options are collected stories from Newton's life, true stories from history and biography, true stories of British scientists, true tales from history and psychology. ये टेक्स्ट sir Isaac Newton ये Nathaniel Hawthorne की कौन सी किताब से लिया है? तो उस किताब का नाम है true stories from history and biography, जिससे ये टेक्स्ट लिया गया है। Next one, Newton was interested in the workings of dash. Options are mechanics and mathematics, physics and chemistry, tools and machines, windmill and clocks. Newton को दिलचस्पी थी मैकेनिक्स और मैथमेटिक्स में। Next one, Sir Isaac Newton was born on Christmas Day in dash. Options are 1640, 1642, 1644, 1650. Isaac Newton का जन्म क्रिसमस के दिन 1642 में हुआ था। Next one, Sir Isaac Newton was died in. Options are 1725, 1730, 1727, 1728. Sir Isaac Newton की मृत्यु 1727 में हुई थी। Next one, Newton was born in the small village of dash in England. Options are Woolsthorpe, Stanton, Clovelly, Cartmel. Newton का जन्म इंग्लैंड के एक विलेज में हुआ था जिसका नाम था Woolsthorpe. Next one, after the death of Isaac's father, Isaac's mother was married again to dash. Options are a farmer, a painter, a clergyman, a scientist. Newton जब छोटे थे तब उनके पिता की मृत्यु हुई और उनकी पिता की मृत्यु के बाद उनकी आ, माता ने फिर से शादी की और उन्होंने एक क्लर्जीमैन से शादी की। क्लर्जीमैन यानी कि जो कि चर्च में काम करता हो, religious duty. Option C. Next one, who took care of Newton when he was a child? Options are his father, his mother, his grandmother, his grandfather. जब न्यूटन बालक थे तब उनकी देखभाल किसने की? तो जब न्यूटन की माता ने दूसरी शादी की तो वो उनके दूसरे पति के साथ रहने गई और उन्होंने न्यूटन को न्यूटन की ग्रैंड मदर के पास रखा। Option C. Next one, he was chiefly remarkable for his dash in all mechanical occupations. Options are hard work, ingenuity, approach, none of these. Newton की दिलचस्पी अक्सर यांत्रिक क्रिया करने में थी, तो उसको हम इंजेन्युइटी यानी कि क्लेवरनेस ऐसा कहते हैं। Option B. Next one, Newton's dash was never weary of talking about him. Options are grandmother, mother, father, teacher. तो न्यूटन की जो ग्रैंडमदर थी वो कभी थकती नहीं थी न्यूटन के बारे में बात करने में।
Next one, what did everyone think Newton would be good at in future in the beginning? Options are architect, carpenter, both A and B, astrologer. जब न्यूटन छोटे थे तब अक्सर उनके पड़ोसी, उनके मित्र, उनको लगता था कि वो बड़े होकर एक आर्किटेक्ट या फिर कारपेंटर बनेंगे। Option C, both A and B. Next one, he'll make a capital workman one of these days. Who said this about Newton? Options are mother, father, grandmother, friend. So बड़ा होकर एक अच्छा आदमी बनेगा, एक वर्कमैन यानी कि अच्छा काम करने वाला बनेगा न्यूटन, ऐसा उनके बारे में कौन कहता था? तो उनकी ग्रैंड मदर ऐसा कहती थी, option C. Next one, which things did Newton use to make different articles? Options are a set of little tools, saws of various sizes, both A and B, a chisel and a screwdriver. Newton बहुत सारी चीजें बनाते थे, नहीं नहीं अद्भुत ऐसी चीजें बनाते थे, और वो बनाने के लिए उनके पास एक औजार का ऐसा बक्सा था, सेट था, उससे, और उनके पास सॉस भी थी, करवतें भी थी, तो उससे बनाते थे। Option C. Next one, Newton seemed to have been born with dash in his hand. Options are a saw or chisel, a telescope, a stethoscope, a set of tools. तो ऐसा कहा जाता है कि न्यूटन जैसे ही उनका जन्म हुआ तो वो उनके हाथ में करवत या फिर हथौड़ी लेकर पैदा हुए। Option A. Next one, Isaac's friends advised his grandmother to apprentice him to dash. Options are a carpenter, an astrologer, a clockmaker, an architect. Isaac की रुचि गणित में थी, तो आइजैक के दोस्तों ने आइजैक की ग्रैंडमदर को ऐसा कहा कि आइजैक को जो लोग घड़ी बनाते हैं उनके पास कुछ सीखने के लिए भेजना चाहिए, क्योंकि उसका गणित का ज्ञान घड़ी बनाने में उपयोग में लाया जा सकता है। Option C, a clock maker. Next one, what did Newton use to make his clock? Options are oil, paraffin, water, battery. Newton ने पानी का प्रयोग करके एक घड़ी बनाई। Next one, Newton made curious clocks like dash. Options are those that contain sets of dancing figures, those where a ship sails across the face of the clock, both A and B, those which work on electricity. Newton जब छोटे थे तब वो अक्सर अद्भुत ऐसी घड़ियां यानी कि क्लॉक्स बनाते थे। तो जैसे कि उस क्लॉक में डांसिंग फिगर्स होते थे, जैसे कि कुछ क्लॉक में एक नाव होती थी और वो पानी पर तैरती थी, तो ऐसी घड़ियां वो बनाते थे, both A and B. Next one, what did Newton make to help his grandmother with time other than the water clock? Options are wristwatch, sundial, alarm clock, none of these. तो न्यूटन ने उनकी ग्रैंडमदर के लिए एक वाटर क्लॉक बनाई थी जो कि छांव में, यानी कि जब वो घर में रहती उनकी ग्रैंडमदर तो उनको समय का पता होता, लेकिन जब वो बाहर आती, धूप में आती, तो उनको कैसे समय का पता होना चाहिए, इसीलिए उन्होंने उनकी ग्रैंडमदर के लिए सन डायल बनाई।
Next one, what was there near the house of Newton's grandmother? Options are a windmill, a museum, a palace, an inn. Newton की ग्रैंडमदर का जो घर था उसके बहुत ही नजदीक एक विंडमिल थी जहां न्यूटन अक्सर जाया करते थे। वो बहुत ही बारीकी से देखते कि वो विंडमिल का कार्य कैसे चलता है। तो उनको रुचि थी वो मैकेनिक्स जानने की। Next one, how did Newton measure the strength of the wind? Options are he threw feathers in the air, he threw papers in the air, he jumped against the wind, he jumped with the wind. तो उनको ये पता करना था कि विंड की स्ट्रेंथ, विंड के फोर्स कितना है, तो वो अक्सर विंड के अगेंस्ट जंप करते और वो कैलकुलेट करते कि उसकी स्पीड, उसकी स्ट्रेंथ कितनी है। Option C. Next one, what was the windmill near his house used for? Options are to generate electricity, to transport water, to grind maize, to grind wheat. Windmill का प्रयोग wheat grind करने के लिए किया जाता था। Option D. Next one, who was appointed as the miller on the windmill made by Newton? Options are Mr. Squirrel, Mr. Mouse, Mr. Parrot, Mr. Crow. वो विंडमिल देखकर न्यूटन ने एक उसी की बिल्कुल प्रतिकृति ऐसी छोटी विंडमिल बनाई जिसका फंक्शन बिल्कुल बड़े विंडमिल की तरह था, और वो छोटे विंडमिल में भी जब ग्रेन्स अनाज डाला जाता था तो उसका जो फ्लावर तैयार होता था, फ्लावर यानी कि जो हम रोटियां बनाने के लिए यूज करते हैं, तो वहां मिलर यानी कि वो अनाज डालने के लिए किसको अपॉइंट किया गया, तो मिस्टर माउस को वो अपॉइंट करते हैं। हालांकि एक थोड़ा सा कॉमिक ऐसा फनी पार्ट है इस ऐसे का, लिटरली ऐसा कुछ वो माउस अनाज वगैरह नहीं डालता, लेकिन वहां वो रखता है एक mouse. Next one, what did Isaac's mother wish when Isaac was 14 years old? Options are that Isaac would study mechanics and mathematics, that Isaac would be an astronomer, that Isaac would leave school and assist her in managing the farm, that Isaac would start a bakery. जब आइजैक न्यूटन 14 साल के थे तो उनकी माँ को लगता था कि उन्होंने स्कूल छोड़नी चाहिए और उनको फार्मिंग में, खेती करने में मदद करनी चाहिए। Option C. Next one, for his higher education, Newton went to dash. Options are the University of Cambridge, the University of Oxford, the University of London, Imperial College of London. उनकी पढ़ाई के लिए जब स्कूल की पढ़ाई पूरी हो गई तो उसके बाद न्यूटन यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज गए। Option A. Next one, what presentiment Newton had in his early life? Presentiment यानी कि भविष्य में अगर कुछ होने वाला है तो उसके ख्याल, उसका विचार पहले ही हमको आना, उसको प्रेजेंटिमेंट कहते हैं। Options are that there will be doomsday. Doomsday यानी कि ऐसा दिन जिस दिन ये पृथ्वी ये सब नष्ट होने वाला हो, उसको डूम्सडे कहते हैं। That he would be able to answer all the questions related to the sun, the moon, the earth and the other planets. That he would die soon, that he will meet God.
तो उनको अक्सर ऐसे ख्याल आते थे कि एक दिन वो उन सभी प्रश्नों के उत्तर देंगे जो कि ये सूरज, ये चांद, ये पृथ्वी और बाकी सारे ग्रह, इनका कार्य कैसे चलता है। तो उनको ऐसा अक्सर लगता था पहले ही, जो उन्होंने करके दिखाया। Option C. Next one, Newton was the first man who found out dash. Options are the nature of light, the nature of heat, the nature of atom, the nature of proton. So Newton ऐसे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने नेचर ऑफ लाइट यानी कि प्रकाश का स्वरूप हमारे सामने रखा। Next one, what did Newton look at with curiosity? Options are the windmill, the earth, the stars, his dog. तो अक्सर बहुत ही उत्सुकता के साथ वो तारों की तरफ देखते, the stars. Next one, according to one of Newton's discovery, what keeps the heavenly bodies in their courses? Heavenly bodies यानी कि ग्रह तारे। Options are the force of gravitation, the laws of motion, the attraction force, the repulsive force. तो वो force of gravitation होता है जिसके तहत ये स्टार्स और प्लैनेट्स ये उनकी जगह पर रहते हैं। Option A. Next one, the boy had found out the mechanism of a windmill. The man explained to his fellow man the mechanism of dash. Options are the sun, the planets, the universe, the earth. तो जब न्यूटन बॉय यानी कि लड़का थे तो उन्होंने विंडमिल का मैकेनिज्म लोगों को बताया, और जब वो बड़े हुए तो उन्होंने ये विश्व का मैकेनिज्म लोगों को बताया कि कैसे ये सब यूनिवर्स चलता है। Next one, what was the name of Newton's little dog? Options are Diamond, Blue Star, Max, Rex. Newton के पास एक डॉग यानी कि कुत्ता था, उसका नाम डायमंड था। Next one, how did the dog destroy Newton's papers? Options are by eating them, by overthrowing the lighted candle, by tearing them, none of these. Newton का एक छोटा डॉग था डायमंड, और न्यूटन ने जो रिसर्च किया था 20 साल में, जो भी उन्होंने डिस्कवरीज इन्वेंशंस किए थे, तो उसका उन्होंने पूरा ब्यौरा लिखा था पेपर पर, उनकी रिसर्च 20 साल की उनकी मेहनत, और वो सब मेहनत, वो सब पेपर्स एक टेबल पर रखे थे। थोड़ी देर में न्यूटन थोड़ी देर के लिए उनकी स्टडी रूम से बाहर गए, तब वहां वो कुत्ता था, वो कैंडल वहां जल रही थी, तो उसने उस कैंडल को पेपर पर गिराया और सब पेपर पूरे जलकर खाक हो गए। So by overthrowing the lighted candle. Next one, what did Newton do to the dog after it destroyed his papers? Options are he threw him out, he killed the dog, he patted his head, he gave it to his neighbor. तो इसके बाद न्यूटन ने कुछ गुस्सा नहीं किया, instead he patted his head.
Patted यानी कि प्यार से सर पर हाथ रखना, सहलाना, option C. Next one, what awards and recognition did Newton receive in his life? Options are he was made a member of parliament, he received the honor of knighthood from the king, both A and B. He was made the vice chancellor of the University of Cambridge. Newton को कौन से अवार्ड्स या फिर सम्मान उनकी लाइफ में मिले? तो उनको इंग्लैंड की पार्लियामेंट का मेंबर बनाया गया और उनको इंग्लैंड की राजा की तरफ से नाइटहुड खिताब से नवाजा गया, both A and B. Next one, the boundless ocean of dash lies undiscovered before me. Options are water, truth, treasure, knowledge. Newton ने इतनी डिस्कवरीज की, लेकिन फिर भी वो बहुत ही विनम्र थे, बहुत ही अम्बल थे। उनको लगता था कि इस दुनिया में बहुत सारा ज्ञान है और जिसकी खोज मैंने की है वो बहुत ही छोटा है, बहुत ही छोटा, और वो ज्ञान बहुत बड़ा है जिसकी खोज अभी भी करनी है। तो इसी के बारे में इस ऐसे में इस सेंटेंस है, the boundless ocean of truth lies undiscovered before me. So जितना काम मैंने किया है उससे कई गुना ज्यादा काम करने को बाकी है। Next one and the last question. Besides Newton, the author mentions the name of a which great American astronomer who was endowed with mechanical genius. Options are Charles Abbott, John Adams, David Rittenhouse, Walter Adams. Newton के अलावा Nathaniel Hawthorne और एक महान अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर का जिक्र इस एसे में करते हैं, जो कि बिल्कुल न्यूटन की तरह यांत्रिक चीजों में दिलचस्पी रखने वाला था, बहुत ही जीनियस था। तो वो अमेरिकन एस्ट्रोनॉमर है डेविड रिटनहाउस। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ Share भी कीजिए। और अगर आप नए हैं मेरे YouTube Channel पे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.